bjp के बड़े नेताओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस या कुछ बोलते हैं तो प्रेस रिलीज तो बहुत सुनी है, देखी है, पर दुबई में बैठ के एक मैनेजर कट एंड पेस्ट करके एक वीडियो रिलीज करे और प्रेस रिलीज जारी करे भाजपा पार्टी, ये रिश्ता क्या कहलाता है? टाइमिंग, कल चुनाव का पहला चरण है Chhattisgarh का। आज समय मांगते हैं, कंफर्म होता है इलेक्शन कमीशन से, और उसके बाद मैं बिना कोई आरोप लगाए पर बहुत साफ कहना चाहता हूं कि अगर आज हम आपसे नहीं मिले तो हम अपनी बात तो प्रथम चरण के लोगों तक नहीं कह पाएंगे ना। आज हम आपके पास आए होते, मिले होते तो शायद टाइमली होता, पर आज हमें समय न देना एक तरह से जिसका जिक्र अभिषेक भाई कर रहे थे कि प्लेन लेवल फील्ड से इनकार किया जा रहा है। एक और बड़ी जबरदस्त बात इसमें जो है, ऐप आज बैन किया है, कल बैन किया है, पर फाइल सब खुली है अभी, वो बैन नहीं हुई। मैं इसे और क्लियर कर दूं कि उन्होंने ऐप तो बैन किया है, ऐप के की फाइल नहीं बैन की। यानी आप जाइए, बटन दबाइए, खेल जारी। ये रिश्ता क्या कहलाता है कि तुम बोलो, फाइल तुम्हारी खुली रहेंगी। मंत्री जी, इतना तो आपको भी मालूम होगा कि आपको बैन पूरा करना था। दूसरा, आज सिर्फ महादेव नहीं बैन हुआ है, 22 ऐप बैन हुए हैं पूरे। यानी मोदी राज में जुआ खेलना, सट्टा लगाना एक तरह से पैरेलल रोजगार चल रहा था। भाई 22 बैन किए ना आपने, कोई एक तो नहीं बैन किया है, तो इन 21 के साथ भी तो लेन देन हो रहा है। तो हमारी ये डिमांड है कि अगर बैन करना है तो पूरे देश में करो, एक ऑर्डर के साथ पूरे देश में। पिक एंड चूज क्या है?
अब सोनी का प्रमोशन भी कर दिया है बीजेपी ने, अभी तक मैनेजर थे, अब मालिक बना दिया है। और उससे बोल किसके खिलाफ रहा है वो? एक ऐसे चीफ मिनिस्टर के खिलाफ जो तीन चार महीने से जिसने उनको, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की और नतीजे के तौर पे वो दुबई भाग गए। Chhattisgarh की धरती में वो सुरक्षित नहीं है, लेकिन दुबई में जहां से भारत सरकार उनको ला सकती कानूनन, वहां सुरक्षित है। तो उनकी छत्र छाया में कुछ बोलो, कुछ खेलो, कुछ करो, जायज। परंतु Chhattisgarh के मुख्यमंत्री या मैं और चूंकि रंजीत जी, रंजन जी वहीं से सांसद हैं, दोनों और आप में भी बहुत से लोग सहमत हैं कि Chhattisgarh में मच अहेड कांग्रेस एक तरफा काफी आगे है। और वहां मैं पिछले सात आठ दिन से वहां था, हर तरफ ये बात जग जाहिर है कि वहां बघेल जी के नेतृत्व में कांग्रेस बहुत आगे है। और हमारे दो बड़े, हम दो हमारे दो, तो हम दो की दोनों मीटिंग जो हुई है उनकी उपस्थिति वीडियो निकाल के देख लीजिए, वो बता रही है कि यहां भाजपा का कुछ भी नहीं, गिरावट के अंतिम दौर में। तो ये बात एयर में थी कि कोई संस्था आ रही है, वो कुछ करेगी, चुनाव के पहले करेगी और तीन दिन पहले आके ईडी, जैसा अभिषेक भाई ने कहा कि अभी वो तो पुलिस कस्टडी में है, यानी ईडी कस्टडी में है, और उसका बयान खुद नहीं ये कर रहे हैं और नीचे एक लाइन डाल देना सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन, यानी इन्वेस्टिगेशन के बाद उनको लगेगा कि नहीं इसमें कोई दम नहीं इस बयान में, एडमिसिबल है कि नहीं है, तमाम बातें आएंगी, और एडमिसिबल है तो कितना एडमिसिबल है, कितना वो उसने बोला है कि नहीं बोला, अभी तो उसको ये भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली कि उसी का है किसका है, और आप इन्वेस्टिगेशन के बाद कह दें कि साहब ने इन्वेस्टिगेशन किया उसकी बात में दम नहीं है, तो हमारी चुनाव की तो दोनों तारीखें जा चुकी होंगी ना। तो उसके पहले मॉरली आप कैसे उसको लीक आउट कर सकते हैं सलमान भाई, बताइए आप। तो आप पहले इन्वेस्टिगेट करके अपने को तो सेटिस्फाई कर लीजिए।
आरोप पहले, इन्वेस्टिगेशन बाद में।
हाँ, आरोप पहले और इन्वेस्टिगेशन बाद में। मतलब ये अजीब कहानी। थोड़ा बहुत हम सब लोग दो जाइंट्स के बीच में बैठा हूं इसलिए कुछ नहीं बोल रहा हूं। आप मुझे ये बताएं, ये थ्योरी किसके समझ में आ रही कि आरोप तो हम लगा दें, लीगल फील्ड के जो सबसे बड़े दो नाम हैं आपके बीच में हैं, तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, आरोप पहले आप लगा दीजिए और इन्वेस्टिगेशन बात करिए। ये इनकी बेईमानी को दर्शाता है, इनकी गलत नीयत को दर्शाता है। ये मैं बहुत साफ कर देना चाहता हूं। मैंने सारी बातें कह दी है। अब सलमान भाई।